नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम करने वाले हैं NTPC share का Technical_analysis और देखेंगे कि इस शेयर में धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, क्या इस शेयर में गिरावट आ सकती है और इस शेयर को खरीदने के लिए बेस्ट लेवल्स कौन से रहेंगे। साथ ही साथ हम देखेंगे कि इस शेयर के टारगेट्स भी क्या रहेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस video is only for educational purpose, read the disclaimer carefully. अगर हम NTPC share के 15 दिन की ट्रेंड देखें तो हमें दिखता है कि ये शेयर कंटिन्यूसली एक अप ट्रेंड में ही जा रहा है और यहाँ पर एक अच्छा पैटर्न फॉर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि इस शेयर में जो भी प्रीवियस रेजिस्टेंस रहता है तो जैसे ही ये शेयर ये रेजिस्टेंस तोड़ देता है उसके बाद ये रेजिस्टेंस इस शेयर के लिए एक अच्छा सपोर्ट का काम कर रहा है। और यहाँ पर आप देखो, अगर हम इस शेयर के सपोर्ट की बात करें तो जो सबसे पहला सपोर्ट है वो है 110.15 का लेवल, ये वाला लेवल। आप यहाँ पर देखो कि ये लेवल इस शेयर के लिए पहले एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। यहाँ पर दो बार इस शेयर ने इसी लाइन पे रेजिस्टेंस फेस किया और फिर जैसे ही इस शेयर ने ये रेजिस्टेंस ब्रेक किया और एक अपसाइड मूवमेंट दिखाया तो उसके बाद ये रेजिस्टेंस लेवल इस शेयर के लिए एक सपोर्ट का काम करने लगा। आप यहाँ पर देख सकते हो। जो दूसरा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो भी इस शेयर के लिए एक प्रीवियस रेजिस्टेंस था और वो लेवल है 106.15 का लेवल। तो आप यहाँ पर ये वाला जो लाइन देख सकते हो तो ये लाइन इस शेयर के लिए एक प्रीवियस रेजिस्टेंस था क्योंकि इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया था और वापस जब इस शेयर ने ये लेवल तोड़ा तो उसके बाद ये लाइन इस शेयर के लिए एक सपोर्ट का काम करने लगा। इस शेयर के लिए जो सबसे आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल है वो है 101.45 का लेवल। ये लेवल भी इस शेयर के लिए एक प्रीवियस रेजिस्टेंस था और उसके बाद ये लेवल इस शेयर के लिए एक सपोर्ट का काम करने लगा। तो अगर कोई भी गिरावट आती है तो चांस है कि ये शेयर इन तीनों सपोर्ट लेवल से एक बुलिश रिवर्सल दिखा सकता है। तो चाहिए तो आप इन तीनों सपोर्ट लेवल को नोट डाउन भी कर सकते हो। आइए अब हम देख लेते हैं इस शेयर के इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल और फिर हम समझेंगे कि इस शेयर को बाय करने के लिए बेस्ट लेवल्स कौन से रहेंगे। दोस्तों, यहाँ पर आप जो इस शेयर में ये रेक्टेंगल बॉक्स देख सकते हो, ये इस शेयर के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रेंज है क्योंकि यहाँ पर 2019 में जब इस शेयर में गिरावट आई थी तब इस शेयर ने इसी रेंज पे मल्टी टाइम सपोर्ट लिया था। आप यहाँ पर देख सकते हो फर्स्ट टाइम इधर, सेकंड टाइम इधर, थर्ड टाइम इधर। और कोविड के गिरावट के वक्त पे भी इस शेयर ने इसी लाइन पे सपोर्ट लिया था। पर जैसे ही इस शेयर ने ये वाला सपोर्ट लेवल तोड़ दिया उसके बाद आप देख सकते हो इस शेयर में बहुत बड़ी गिरावट आई।
और फिर गिरावट के बाद जब इस शेयर में तेज़ी आई तभी इस शेयर ने इसी लाइन, इसी रेंज पे रेजिस्टेंस फेस किया। तो अगर हम करंटली देखें तो हमें दिखता है कि ये शेयर अपना जो रेंज है उसके रेजिस्टेंस के इधर आ गया है और जैसे ही ये शेयर ये वाला रेजिस्टेंस तोड़ेगा तो हम कह सकते हैं कि उसके बाद इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो इस शेयर का रेजिस्टेंस है वन वन फाइव रुपीज़ का लेवल और ये लेवल इस शेयर को क्लोजिंग बेसिस पे तोड़ना जरूरी रहेगा। अगर हम बात करें इस शेयर में खरीदारी या बाइंग की तो आप इस शेयर में भी करंटली बाय कर सकते हो, क्योंकि अगर इस शेयर में गिरावट भी आती है तो ये शेयर 101 के लेवल से एक अच्छी बुलिश रिवर्सल दिखा सकता है, क्योंकि वो वाला लेवल इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा। और अगर ये शेयर ये लेवल तोड़ देता है 101 का तो इस शेयर में बहुत गिरावट भी आ सकती है। इसलिए अगर आपको इस शेयर में स्टॉप लॉस लगाना है तो आप 95 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। और अगर हम टारगेट की बात करें तो ये शेयर शॉर्ट टर्म में 140 और 150 तक के टारगेट्स आराम से अचीव कर सकता है अगर ये शेयर 115 का रेजिस्टेंस क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक करता है। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।